कि सीमलेस बैकग्राउंड कैसे बनाते हैं, ठीक है। तो ऐसे तो मैंने बहुत सारे वीडियो बनाया है, हालांकि इसमें देखते हैं और मैं कुछ अलग टाइप से मैं बनाऊंगा, ठीक है। तो चलते हैं और कुछ अलग सा कॉन्सेप्ट लेकर के बनाऊंगा, ठीक है। तो अभी देखें हम कुछ यहाँ से बॉक्स ले लेता हूँ और बॉक्स बॉक्स को मैं थोड़ा सा राउंड कर देता हूँ, ठीक है। ये बस मैंने इसको सिर्फ राइट क्लिक किया। अब मैं क्या करूँगा, कंट्रोल के साथ आर दबाऊँगा, ठीक है। आर दबाने के बाद अब इसमें हम आ जाएंगे काउंटर टूल, ठीक है। इसमें हम कुछ भी नहीं करेंगे, बस पहले हम इसको क्या करेंगे, यहाँ से कर्व कर देंगे, कंट्रोल के साथ क्यू मार देंगे, ठीक है। ये कर्व हो गया और यहाँ से हम क्या करेंगे, वेल्ड कर देंगे। तो जब हम वेल्ड कर देंगे इसको, तो अभी आप देखें कि हम ऐसे क्यों बनाए हैं और ऐसे हम क्यों नहीं बना सकते हैं ये वाला। तो अगर मान लीजिए हमने कंट्रोल के साथ क्लिक किया और यहाँ से भी तो बहुत सारे बना लेंगे ऐसे टाइप, ठीक है। तो हालांकि ये मैंने ये इसलिए बनाया कि मैं इसमें क्या करूँगा, पहले आउटसाइड फिर इनसाइड लूँगा, ठीक है। और इन इन साइड में मैं थोड़ा सा इसको ऊपर करता हूँ, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा कि इसको ऐसे रहने देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ से हम आ जाते हैं, एलिप्स टूल लेता हूँ, एलिप्स टूल, और इसको मैं सिर्फ कंट्रोल के साथ क्लिक करके इसको ड्रैग करता हूँ। यहाँ से शिफ्ट के साथ पकड़ लिया, सी फिर ई, ठीक है। इसमें मैं कलर दे देता हूँ कोई सा, और इसको मैं शिफ्ट के साथ पेज डाउन मार देता हूँ, ठीक है। और इसमें मैं कलर दे देता हूँ कुछ, ठीक है। और इसको मैं कंट्रोल के साथ के दबा देता हूँ और ये अलग कलर बन गया, ठीक है। और ये अंदर वाला जो कलर दिख रहा है इसको मैं थोड़ा सा इसको शिफ्ट के साथ एफ इलेवन दबाऊंगा, ठीक है, ठीक है ना। अब इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा मॉडल में जाएंगे, थोड़ा सा इसकी ब्राइटनेस बढ़ा देता हूँ और इसमें मैं क्या कर देता हूँ, इसकी जो आउटलाइन है ये वाले, इसको हम आउटलाइन को थोड़ा अलग में दे देता हूँ। ये ज़्यादा काफ़ी लंबा हो जा रहा है, हालांकि ये सही लग रहा है, ठीक है। और अंदर वाले में भी दे देता हूँ सेम यही वाला, ठीक है। और इसमें जो कलर है इसको मैं थोड़ा सा अंदर कर देता हूँ और इसको भी सेम वही कलर ले लेता हूँ, ठीक है। और ये बाहर वाला को हम आउटलाइन हटा देता हूँ। अभी अंदर वाला देखें, बहुत ये थोड़ा भद्दा दिख रहा है, ठीक है। तो इसमें मैं थोड़ा सा गैपिंग वाला लूँगा, I think ये सही है, नहीं वही सही है, ठीक है। तो इतना काफ़ी चल जाता है। मैं इसको क्या करूँगा, थोड़ा सा और अंदर लूँगा या फिर इतना ही रहने देता हूँ। फिर एफ इलेवन दबा के और इसको ओके कर देता हूँ, ठीक है। और इसको भी कंट्रोल के साथ, सॉरी इसको मैं एफ इलेवन दबाया, ओके किया, बाहर वाले में भी कंट्रोल के साथ आर दबा दूंगा तो इसमें भी वही कलर फिल हो जाएगा, ठीक है। लेकिन क्या है कि हमें इसमें थोड़ा सा हमें और चटक लेने हैं साइड में, तो इसको मैं डबल क्लिक करके थोड़ा सा और आगे कर दूंगा। तो अभी देखें ये हमारा बन गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से कंट्रोल दबा करके ओके करेंगे, इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ से ऐसे कर दूंगा, ठीक है। तो ऐसे करने से पहले हमें पहले और भी कॉन्सेप्ट लेनी है, ठीक है। तो मैं इसको क्या करता हूँ, एक बार यहाँ से एलिप्स टूल एक और बनाता हूँ और इसके सेंटर में ले लेता हूँ। इन दोनों को ग्रुप करता हूँ और यहाँ से सेंटर कर देता हूँ और ये वाला इसको मैं पेज डाउन मार देता हूँ और अनग्रुप कर देता हूँ, ठीक है। सेम यही कलर हम फिल कर देता हूँ और यहाँ से ठीक है, इन दोनों को ग्रुप करके और इसको मैं सिर्फ ई दबा देता हूँ। ओके, तो अब मैं क्या करूँगा, तो ये वाला जो आपका इसको मैं डिलीट कर देता हूँ और यहाँ से ओके कर देता हूँ। ठीक है, तो अभी देखिए हमारा ये Design में कुछ कमी लग रहा है, तो हम क्या करेंगे, पूरा सेंटर लेंगे इसको, या फिर एक उपाय है कि हम ऐसे ही ले लेते हैं। ठीक है, तो इतना काफ़ी है। अब ये काफ़ी हमारा ये थोड़ा सा Pattern बन गया सीमलेस बैकग्राउंड। ठीक है, और इसमें मैं यही वाला कलर फिल कर देता हूँ, शिफ्ट के साथ इसको बैक भेज देता हूँ। ठीक है, इसको मैं थोड़ी सी कलर चेंज कर देता हूँ। ठीक है, इसको मैं कंट्रोल एक्स मारता हूँ, इसको ग्रुप करके फिर कंट्रोल we. तो अभी देखें, अब मैं इसको कंट्रोल शिफ्ट के साथ पेज डाउन, तो ये देखें हमारा ये एक टेक्सचर बन के सॉरी seamless pattern बन के तैयार हो गया। ठीक है, और क्या क्या होता है कि गूगल में इस टाइप के ढूंढते हैं तो फैब्रिक टेक्सचर वगैरह हो गया। ठीक है, तो मैं इसको करता हूँ थोड़ा सा नीचे और इसको मैं करता हूँ सारा डिलीट। ठीक है, इसको भी डिलीट करता हूँ और इसमें दूसरे टाइप से देख लेता हूँ। जैसे मान लो पॉलीगन वाला हो गया। ठीक है, तो इसमें मैं कुछ और कलर ले लेता हूँ, जैसे मान लो ये, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ और यहाँ से ये वाला ऑप्शन मैं थोड़े से नीचे कर देता हूँ और इसको मैं थोड़ा सा साइड।
या फिर इसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ। ठीक है, छोटा करने के बाद तो अभी आप देख रहे होंगे कि ये कुछ Design हमने बहुत हल्का सा हमने सिर्फ चेंजिंग किया है, ज़्यादा कुछ नहीं, बस हमें दिखाना है कि हाँ ये इस टाइप की ये भाई बन सकता है। तो तो थोड़ा सा ये देखिए थोड़ा फीका लग रहा है, मैं इसको क्या करता हूँ थोड़ा सा चेंजिंग और करता हूँ, या फिर इसको हटा के यहाँ से और इसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, और यहाँ से एलिप्स टूल ले लेता हूँ, थोड़ी सी इसको भी छोटा करके यहाँ पे ले लेता हूँ। ठीक है, और यहाँ पे एक छोटा सा और ले लेता हूँ। ठीक है, इसको और छोटा कर लेता हूँ, इसको मैं थोड़े से और आगे कर लेता हूँ। ठीक है, तो अभी देखिए हमारा ये थोड़ी सी मैच तो करेगा ही करेगा, लेकिन देखते हैं बनता है कि नहीं। तो मैं इसको क्या करूँगा, आउटलाइन हटा दूँगा। ठीक है, और इसमें जो हमारा कलर रहेगा थोड़ा सा अलग रहेगा। ठीक है, और इसको मैं थोड़ा सा अलग कर देता हूँ। तो हमारा कुछ इस टाइप का होता है कभी कभी, देखते ही होंगे। ठीक है, तो तो वीडियो कैसी लगी आप बताएं। अभी देखें ये भी हमारा कभी कभी यूज में आ जाता है इस टाइप की। ठीक है, कभी कभार क्या होता है कि हमें इस टाइप की बनाना पड़ जाता है इस टाइप की। ठीक है, कोई भी कलर मान लीजिए चुन सकते हैं और कोई भी कलर इसमें दे सकते हैं। जैसे मान लो ये दे दिया, ये दे दिया, तो मान लो इसमें हम कलर ये वाला दे देते हैं। ठीक है, तो कभी कभी क्या होता है कि हमें चूज करना पड़ता है, देखें। ठीक है, तो वीडियो कैसी लगी और कमेंट करके बताएं। ठीक है, और ये भी बताएं कि ये कैसा लग रहा है लग रहा है Design. ठीक है, तो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए नमस्कार, thank you.